सो ये वीडियो काफी दिनों के बाद आ रही है क्योंकि बीच मेरी 102 महीने तवियत खाराग रही है और इसके कारण मन भी नहीं कर रहा था कि वीडियो बना हुई या फिर ऐसा कुछ सब्सक्राइब काफी दिनों को बाद कम बैक कर रहा हूं सो इसलिए अभी सपोर्ट अच्छा दिखाना एंड आपकी जगत है मेरे को अभी तो हमने देखके समझ गयोगे कि आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं एंड कुछ यह फोटो थी इस फोटो में रिसेंटली इस आप पोश्ट किया था फोटो की जो टोनिंग को काफी लोगों को काफी दा पसंद आई है इसकी टुटोरियर लाओ एंड कैसे आपने अपनी फोटो में इसको एडिट किया है तो वह सब बताने वाला हो एंड सेम टोन अचीव करना जाते हो सेम तो सेम मतलब आपका जो बै एक्सप्लें करेंगे एंड यहां पर एक जीमेल आइड या फे नीचे आपको दिख जाएगी उस आइड पर जाके अपनी फोटो आप लोग सेंड कर सकते हो एंड नेक्स्ट वीडियो में आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हो जिस बाइड की फोटो अच्छी होंगी या आप लोग अपनी फोटो में करते हो जाएगा जल्दी जल्दी अपनी फोटो सेंड करो एक से दो दिन के अदर आपकी वो वीडियो अप्लोड कर दूंगे आप लोग उससे सीख सकते हो आगे की बात हो गई है और काफी दिनों बाद आया हूँ इसलिए ऐसा कुछ सीन है ब राष्ट होता है काफी डार्क हो जाती फोटो सेड़ों अगेरे लौस हो जाते हैं सु वो चीज़ हम लोग करेंगे उसके राद कब दूल के बाद सबसे पहले हम लोग फश्ट नमर पर आ जाते हैं सो फोटो में हालाइट करने के लिए इसको हलका सा यहां तक यह चीज़ कर ले थे एंड ये चीज जो अपना होता है डा क्वार्ट तो यहां से अपनी फोटो हल्का सा डीकों ट्रेस्ट रोगरी है किसको अल्कवासा नीचे कर लेंगे अप सबसरी का दो काफ्य है का भी डा kayak कर तो दोगे उसके आद आपकी फोटोस हो जाएगी अगर आपको टाइम सेफ करना है सो मैं सिंपली क्या करूंगा इसको कुछ इतना रख लेता हूं इसको कुछ इतना रख लेता हूं क्योंकि वहां पर वाइट पार्ट रहना तो दिखेगा नहीं हम लोग उसी टाइप से करने वाले हैं इसको उपर रखेंगे अगर अब काफी दा चेंज हो चुकिए जैसे मैं स्टार्टिक में बोला था कि कर दो काफी दा चेंज हो जाती है अपनी फोटोल सो यहां से हलका सा कॉंप्रस्ट कम कर लेते हैं एंड हाइलाइट सा कम करेंगे यह सब कर लेते हैं क्योंकि सैडों ठीक तो कówषी दाध में यहां एक साइड में है यहां पर इस चीज को प्लस कर लूंगा कुछ इतना कर लेते हैं यह चीज्श परफुक्ट है ब्राइटनेस ज्यादा हो गई है इसके कारण हम लोग यहां से एक्सपोजा हलका सा माइनस करेंगे ताकि अपनी फोटो ओवराल डार्क लूक में रहे हैं थोड़ा वाइट को में लोग कम कर लेते हैं क्योंकि अपनी फोटो में काफ़ दा वाइट वाइट लग रहा है ऐ यहां ब्लैक को इसलिए प्लस कर रहा हूं कि अपनी फोटो में जो भी ब्लैक पार्ट होगा सिर्फ वह चीज यहां पर ब्राइट होगा सो इसलिए यह सब चीज आप लिए करो इसके आदम लोग यहां पर जाएंगे टेंप्रेचर पे सो टिंट को मैं हलका सा माइनस ही है तो यहां पर डाइट हेसल में आ जाते हैं यहां पर सेचुरेसन इसको मैं माइनस करने वाला हूं क्योंकि आपनी बेंगराउंड में वाल से इसके जो ऊडलर में यह यह पिल्स कर लेगें मतला ऑवरल फोटो काफी जा लाइट लग रही है तो इसलिए इसको भी रहीं मा अच्छे से experience हो गया और पता चलेगा अब यहां पर green leaves अगर आपके होंगे तो कुछ इस टाइप से कर सकते हो अगर नहीं होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है यहां से यह सब कलर माइनस कर देते हैं अपनी photo में है नहीं सब्सक्राइब यहां पर देंगे अब यह में अपनी सेटिंग होती है यहां पर आपको ध्यान से करना है क्योंकि में यहीं इसी का खेल है हलका सेचुरेशन प्लस करेंगे और यहां से अपनी फोटो में कलर लेके देखेंगे कौन सा कलर कातेदा परफेक्ट बैठेगा कुछ यह फोटो में यहां से सचुरेशन आप लोग अपने हिसाब से प्लस मैनस कर सकते हैं वह आपके उपर डिपेंड करता है और यह जीज जो होता है नहीं यह सेड़ पार्ट होता है फोटो में जित्ते भी सेड़ पार्ट होंगे ना तो यह उस पर बस कलर आएंगे अब यह प्लस की जो मीड होती है यह सी पुस पर आएंगे तो हलका सा मीड टोन पर क्या होदा अपना फेस भी कबर होता है तो इसको हम लोग हलका सा फेस की कलर टोनिंग के लिए मेंली इसको ज्यादा यूज नहीं करना आप लोग क्योंकि आपकी फोटो इससे खराब हो सकती है और फेस की कलर टोन खराब हो सकती है वो चीज में होदा है और यहां से इसको हम लोग उपई की तरफ रख लेंगे यह चीज परफेक्ट है अब देख सकते हैं काफी दार टोनिंग अपनी फोटो में एड़ना सुरू हो चुकी है कुछ ही इस टाइब में हम अख पर ठेंगे कुछ में आइड करेंगे हर घ्रका सपह से और ने फिदख सकते हैं सकतते हैं अपनी यहां पर अपनी फोटो में नीचे से ब्लका डाइक करेंगे आब यह चीज अपर से बार कुछ इस टाइब से यहां से Clarity D है यह सब चीज माइनस कर देंगे तो देख सकते हो अपनी फोटोज एडिट हो चुकी है बस यहां पर हलका सा लग रहा है तो इसको हम लोग फिट से कर लेते हैं क्योंकि इसकी इन टोन यहां पर डिफरेंट आ रही है सो यह चीज देख सकते हो बिफोर एंड आफटर सो कुछ इस टाइब की फोटोज आप लोग फोटोज एडिट करो एंड में को टैग करना एंड नीचे जीमेल आड़ी मिल जाएगी उसमें अपनी फोटोज से रंका देना सो अगर इस वीडियो से कुछ भी सीखनों को मिलता लाइक जरू कदर और कमेंट में बताना की यह वीडियो कैसे लगी और नेफ्ट इस टाइब की टोन्स पर आपको वीडियो चीज़े सो मिलते कि इस यह न्यू वीडियो में तब तक के लिए जैस याराम